दोस्तों ये हैं बेगु सराय जो की पिहार राज़े कुल 38 जिलों से एक एतिहासिक और लोक्री जिला है बेगु सराय पिहार का इंडर्स्ट्रियल और फाइनेंसियल कैट्पेटर के रूप में जाना जाता है ये जिला बिहार के मिधिला शेतर में गंगा नदी के उतिती खिनारे पर पिस्टीज है जो अपनी सिमाए खगड़िया लकी सराय समस्ती पूर मुंगेर और बिहार की राज़ानी पटना से साज़ा करता है इस सहर का परशास्निक मुख्यागर बेगु सराय सहर में मौजूद है जो सन 1870 में मुंगेर जिले के उप खट के रूप में स्थापित दिया गया था वहीं दोस्तों क्या आपको पता है कि भारत के महान हीदी कभी रामदारी से दिनकर जैसे कई मापूर्सों का जन्दी बिहार के बेगु सराय जिले में हुआ था अगर आपको दोस्तों बिहार की सड़ों पर चलते हुए जादातर बिया जिरो 9 नमबर प्रेट्स वाली गारिया दिखता है तो समझ जाए कि आप बेगु सराय जिले में दाखिल हो चुखे है यह जिले वर्तबान समय में के तरीबर 1918 किलोमेटर स्कुएर एरिया पर फैला है जहांकि जादातर आबादी खेती करके अपना जीवन यापन करती है वही साल 2011 में में जंगनना के आधार पर बेगु सराय जिले की आबादी 33,00,00 से भी अधिक है यहां प्रती 11,00 पर लगभग 896 महिलाएं पाई जाती है इस जिले के साथ शर्ता दर 76,00, 48% की है जिससे की पता चलता है कि बेगु सराय की जादत अबादी पढ़ी लिठी है बेगु सराय जिले का ट्रांसपोर्ट दोस्ता अगर बात की जाए जोस्तों यहां की यातायाद सुजिनाओं के बारे में तो बेगु सराय बिहार और देश के दूसरे भागों से सड़क और रेल मार्क से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है वही बेगु सराय से सक्रीबन 5 किलो मिटर की दूरी पर उलाव में एक छोटा हवाई अड़ा की है जहां नगर में आने वाले कुछ है तो पूर वेक्तियों का आगमन किया जाता है इस सहर के मुखे रेलिश्टेशन का नाम बेगु सराय रेलिश्टेशन है जो की इस सेंट्रल रेलिवेजों के अंगर में आता है यहां से दिली, गुवाटी, अमरिक सर्वारानसी, लखनो, मुबई, चैनली, बैंगलोर, आधन जगों के लिए ट्रेमें पुपती है बेगु सराय जिले का इतिहास अगर एक इतिहासिक रूप से देखें तो 2 अकुबर 172 में बेगु सराय को एक सोतंतर जिला के रूप में सामने आया इससे पहले 1870 में बेगु सराय को मुंगेर जिले का एक अनुमडल के रूप में स्थापित किया गया था बेगु सराय के नाम करण के पीछे में काफी रोचक कहानी छुपी है ऐसा कहा जाता है कि इस जगे पर भागल कुटी बेगम हमेशा आया करती थी और उन्हें ये जगे इतना भाग गया था कि परते एक वर्स वो यहां आकर रुपती थी तथा बेगम के हर बर्स यहां आने और रुखने की वज़े से यहां का नाम बेगम सराय हो गया जो कि अपर भंस बनकर अब वर्तमान समय में बेगु सराय के नाम से जाना जाता है और आईए दोस्तों अब बात करते हैं बेगु सराइ जिने में गूमने फिरने योगे कुछ एकी आसल कर स्थलों के बारे में तो यहाँ पर आप कॉमर लेग बर्ड सेंचुरी जैमंगर गड़ टैंपल नौलका टैंपल बेगु सराइ म्यूजियम और यहाँ के अजात सत्रूतिने की सैर कर सकते हैं